हलो दोस्तों कैसे हो दोस्तों आज मैंने ये एक विंडोस 10 की बहुत ही यूनीक और स्पेशल पैंड्राइव रेडी की है और इस पैंड्राइव की खास बात यह है कि इसके अंदर बहुत सारे यूसफुल एप्स like mozilla, chrome, anydesk, adobe reader ये जो एप्स हैं ये इसी के अंदर pre-installed है यानि कि अगर आप इस पैंड्राइव से किसी भी system के अंदर windows का installation करते हैं तो आपको इस सारे apps already installed मिलेंगे और ये पैंड्राइव आप भी बहुत ही आसानी से ready कर सकते हैं बस steps को follow कीजिए और पैंड्राइव ready हो जाएगी और इसी तरह की informative videos के लिए टेक्नोबाजी को subscribe कर करना मत बूलेगा क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह की informative videos लेकर आते रहते हैं तो चलिए आज की टेक्नोबाजी शुरू करते हैं इस तरह की customized integrated apps वाली bootable pen drive ready करने के लिए हमें mostly 4 चीजों की जरूत होगी वो चार्जी जे कौन कौन सी है देखे सबसे पहली दो चीज है आपको Windows 10 की ISO image चाहिए जो कि आप Microsoft की official website से download कर सकते हैं absolutely free में ठीक है website पर जाईए media creation tool को download कीजिए और यहां से Windows 10 को download कर लिजिए simple इसके बाद हमें जरूत है एक virtual machine की तो इसके लिए हम यहाँ पर VMware player को download करेंगे जो कि absolutely free है यहाँ पर आपको official website पर जाना है VMware.com पर यहाँ पर आपक आपको और इसके बाद जो next web page open होगा इसका जो latest release है वो आपके सामने आ जाएगा go to downloads में जाएए और simply लगबग 577 MB का यह download है इसे download कर लिजिए very simple जो तीसरी important चीज है हमारे लिए वो है hirane boot cd Google पर जाईए hirane boot cd search कीजिए hirane boot cd.org की website आपके सामने आ जाएगी इस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आपको जाना है इसके download section में और scroll down करके थोड़ा सा आपको नीचा आना है और यहां पर इसका जो फाइल ने हमें यह है इसका download इस पर आपको क्लिक करना है तकरीबन 3.3 GB के आसपास 2.89 GB की इमेज है इसको आपको download करना है मैंने अल्री download कर किये इसलिए मैं skip कर देता हूं और इसके बाद next और आखरी जो चीज है वो है हमारी power iso power iso.com की website पर आपको जाना है और यहां पर इसका 32 bit या फिर 64 bit जैसे आपकी requirement है वो आपको download कर लेना है मैंने यह सारी चीजे already download कर रखी है तो हम begin करते है ठीक है यह चारों चीजे मैं हम vmware player को open करेंगे तो हम यहां पर search कर लेते हैं vmware player अब यहां पर आप एक windows 10 की virtual machine ready करेंगे ठीक है तो यहां पर आपको आना है create a new virtual machine पर आपको आना है और इसके बाद यह option है I will install the operating system letter इस पर आपको click करना है next पर click करना है windows 10 या फिर letter आपको यहां पर choose कर लेना है next पर click करना है इसके बाद यहां पर आपको path देना है कि कहां पर आपको आपकी virtual machine को save करना है तो मैं यहां पर इसका path देने वाला हूं D drive का क्योंकि मेरे पास D drive के अंदर काफी space available है ठीक है तो इस PC में आते हैं D drive के अंदर और यहां पर मैं एक नया folder बना देता हूं और इसका ना आपको देना होगा तो यहां पर मैं storage भी कर देता हूं और store virtual disk as a single file next इसकी बाद finished अब आपको क्या करना होगा इसको Windows की जो ISO image है वहां से इसको बूट करवाना होगा ओके तो हम यहां पर आते है एडिट virtual machine setting के अंदर इस पर आपको क्लिक करना है और यहां पर जो CD DVD का option है दोस्तों यहां पर आपको आना है यूज ISO file image पर जाना है आपको और browse पर क्लिक करना है जहां पर आपने आपकी Windows 10 की ISO को download कर रखा है वहां पर आपको उसे navigate करना है ठीक है और open पर क्लिक कर दीजिए इसके बाद ओके अब इसके बाद हम virtual machine को power on करते हैं तो play virtual machine इसके बाद Windows 10 का setup हमारे system के अंदर यानि की virtual machine में start हो जाता है इंस्ट्रक्शन को follow करते वे हमें setup को आगे बढ़ाना है mostly laptop या desktop के अंदर Windows 10 का home edition या फिर Windows 11 का home edition ही आता है प्रिंस्टॉल तो हम यहाँ पर home single language को ही select कर लेते हैं next पर click करना है अब 100 GB का जो हमने यहाँ पर hard drive दिया है इसके अंदर से हम 60 GB दे देते हैं Windows के लिए apply और इसके बाद जो rest partition बच जाता है उसका हम एक नया partition create कर देते हैं कर देते हम इसको format और C drive के अंदर Windows का installation कर देते हैं और installation के time पर आप नहीं चाहते हैं कि internet access कर रहे हैं आपका setup तो आपको क्या करना होगा यहाँ पर जो network का icon है इस पर right click करना है और disc ramp के ओपर click कर देना है इससे क्या होगा कि setup के अंदर जो updates आते हैं यह वो नहीं लेगा और आपका time बचेगा तो Windows 10 का setup यहाँ पर complete हो चुका है अब हमें क्या करना होगा जो भी software हम चाहते हैं कि हमारे इस bootable pen drive के अंदर हमें मिले pre-install condition के अंदर वो software हमें हमारे इस virtual machine में install करने होंगे like PDF reader, mozilla, chrome या फिर any desk जो भी आप चाहते हैं install कर दीजे जो भी software आपको install करने है installation complete कर लीजिए उसके बाद आपको क्या करना है हम यहाँ पर open करेंगे file explorer इसके बाद जो हमारी windows वाला partition है उसको हम rename कर देते हैं और मैं यहाँ पर इसका नाम दे देता हूं windows 10 ठीक है अभी यह जो हमारा c drive है दोस्तों यह बिल्कुल ready हो गया है install.wim में convert होने के लिए लेकिन सबसे पहले हमें हमारे system की जो personal information है जो हमने user बनाया है या फिर जो हमारे system की virtual machine की information है उसे इससे delete करना होगा ताकि जब भी हम किसी दूसरे system के अंदर installation करें तो हमारी कोई भी information उसमें transfer ना हो इसके लिए क्या करना है हमें आना होगा c drive के अंदर windows में आईए यहाँ पर आपको आना है system 32 के अंदर और यहाँ पर आपको search करना होगा sys wrap okay यह sys wrap folder आना है और यहाँ पर जो sys wrap option है दोस्तों इस पर right click करके run as administrator करके आपको इसे open करना होगा तो इसके बाद कुछ इस तरह का dialogue box आपके सामने आ जाएगा तो यहाँ पर आपको check box मिलेगा जर्नलाइस का इस पर आपको tick कर देना है और यहाँ पर shutdown option के अंदर आपको shutdown पे click कर देना है और okay कर दीजे कुछ देर processing चलेगे आपकी और इसके बाद आपका जो system है वो shutdown हो जाएगा इसके बाद हमारा जो player है वीमवे player यह भी automatically close हो गया है तो एक बार फिर से हमें player को open कर लेना होगा अब देखे यह जो left hand side पर हमें दिखा रहा है Windows 10 हमारी यह virtual machine है अब हमें क्या करना होगा जो हमने herein boot CD download की है उससे system को boot करना होगा ओके तो हम यहाँ पर जाएंगे edit virtual machine setting के अंदर और यहाँ पर जो CD DVD का option है दोस्तों जहाँ पर पहले हमने Windows 10 के ISO को select किया था browse में जाएंगे हम और यहाँ पर इस बार हमें herein boot CD को select करना है और open पर click कर देना है okay कर दीजे अब देखे इसके बाद आपको play virtual machine पर click करना है और तुरंत F12 को बार बार प्रेस करना होगा बार बार F12 दवाने से आपकी जो VMware virtual machine है उसका temporary boot पर नी open हो जाएगा और उसके बाद आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा यह जो SATA CD-ROM option है यह वाला आपको option select करना होगा और enter पर click कर दीजे अब आपका जो virtual machine है वो hearing boot CD से boot होने लग जाएगा तो यहाँ पर resolution थोड़ा सा गड़बड हो गया है तो सबसे पहले हम resolution को set कर देते हैं तो यह करेंगे हम यहाँ पर right click और यहाँ पर आते हैं display setting में थोड़ा सा देखने में दिक्कत हो रही है लेकिन करना तो पड़ेगा इसके बाद यह जो resolution है इसको हम set कर देते हैं 1200 पे के आसपास ठीक है यह और apply ओके resolution हमारा ठीक हो गया है तो चलिए अब हमें क्या करना होगा सबसे पहले हमने जो इसके अंदर user बनाया था उस user को इस image में से delete करना होगा ठीक है तो इसके लिए हम आएंगे यहाँ पर start menu में all programs पे हमें को click करना है और यहाँ पर आना है हमको security व बनेवे होंगे जो कि हमने बनाया था देखिए यहाँ पर यह आ गया है टेक्नोबाजी के नाम से तो हमें करना क्या होगा इस user को यहां से remove करना होगा ताकि जब भी हम किसी भी system fresh solution करें तो एक नए user create करें ठीक है तो right click करेंगे हम इसके उपर और delete user पे click कर देंगे ओके कर दीजे तो यह हमारा जो user है वो delete हो गया है ठीक है user account टेक्नोबाजी is deleted ओके कर दीजे लेकिन देखिए यहाँ पर एक information आ रही है found the user profile folder see user टेक्नोबाजी यानि कि user का जो folder है वो अभी भी वही पर ही मौजूद है तो हमें क्या करना होगा manually उस folder को delete करना होगा तो इस इसके लिए हम आएंगे this PC में c drive को खोलेंगे हम user में आएंगे यहाँ पर जो टेक्नोबाजी नाम का फोल्डर है दोस्तों यहां से हम इसे कर देते हैं delete ठीक है तो यह हमारे user की information यहां से remove हो चुकी है और इसके बाद हमें command prompt को open करना है तो जो desktop पर icon है command prompt को इसके उपर right click करेंगे run as administrator करके से open करेंगे ठीक है तो देखेंगे अब हमें दो चीजों का ध्यान रखना है एक तो कौन सी हमारी windows का partition है तो this PC में आईए तो हमारे यह पार है तो ज़रूरी नहीं कि आपकी case के अंदर भी C और D ही हो हो सकता यह E और F हो जाए या फिर कोई भी और drive letter हो सकता है तो इस दोनों चीज़े आपको note कर लेनी है ठीक है तो अब इसके बाद क्या करना है हमें इस पूरे C drive की एक capture करनी है image इसके लिए हम Dism utility का इस्तमा सहरा लेते हैं ठीक है तो जो Dism command है इसको आप किस किस तरह से use ले सकते हैं इसकी जो help है यह सारी हमारे सामने यहां पर आ रही है ठीक है तो हमें जो option चाहिए वो है इसका capture image command ठीक है इससे आप क्या कर सकते है capture an image of a drive into a new Vim file तो इसका यही option हमें use करना है ठीक है लेकिन इसे भी कैसे use करना है पूरा extension क्या होगा इसके लिए भी हम इसकी help लेंगे ठीक है तो हम फिर से command type करेंगे Dism.exe space देना है backslash लगाना है C-A-P-T-U-R-E dash image इसके बाद dash लगा लेना है ठीक है तो इस command को कैसे काम लेना है दोस्तों यहां पर इसका example पूरा आ गया है ठीक है तो dot exe space देंगे हम backslash लगाते हैं C-A-P-T-U-R-E dash image और image जो है दोस्तों वो हमारी कौन सी होगी वो हमारी होगी D drive के अंदर जहां पर हमको file save करनी है यहां पर हमें वो location देना होगा तो इसके लिए हम आगे command type करेंगे image file colon और यहां पर हमें देना होगा हमारी D drive का पूरा path त drive और drive के लिए हमेशा front slash का use होता है तो हम यहां पर front slash लगाएंगे और यहां पर हमको इसका नाम देना है install.wim ठीक है ठीक है तो हमारा यहां तक का part अभी पूरा हो चुका है अब हमें इस image को कहां से copy करना है वो path हमें यहां पर देना होगा तो इसके आगे की command है यह लगाते हैं हम इसका back slash command देंगे capture dir अब देखें यहां पर example के अंदर D drive दिया हुआ है लेकिन हमारे case में हमारी जो C drive है वह यह लगाते हैं front slash इसके बाद यहां पर इसमें space दिया हुआ है यह जो है यह space से बीच में तो हम यहां पर space दे करके लगाते हैं back slash अब इसके बाद हमें नाम देना है तो नाम देते हैं name यह वाला नहीं यह वाला लगेगा इसके अंदर ठीक है और यहां पर इसमें और win 10 home क्लोज ओके तो यह हमारी कमांड पूरी हो गई है कमांड को आपको नोट कर लेना है ध्यान रखना है क्योंकि इसके अंदर जराश से भी घड़ बड़ी हुई तो कमांड काम नहीं करेगी इसके आपको सिंपली आपको एंटर पे क्लिक कर देना है Dism Utility अपना काम स्टार्ट कर देती है और यहां पर आपको परसंटेज नजर आते हैं यह परसंटेज 100% होने तक आपको वेट करना होगा Dism Utility के अंदर image को save करते समय अगर कुछ problem आ रही है या कुछ error generate हो रही है दोस्तों तो आपको अपने system को internet से disconnect करना होगा और फिर से इस command को implement करना होगा और 100% होने तक वेट करना होगा तो 100% task हमारा complete हो चुका है तो simply इसके बाद आपको close कर देना है और आपको कोई भी pen drive इंसर्ट करनी होगा अपने system के अंदर ओके और जैसे ही इस तरह का डायलो बॉक्स आपके सामने आएगा तो आपको क्या करना है virtual machine के अंदर इसको connect करना होगा और ok पर click कर दीजिए आपनी pen drive के अंदर जो भी आपने इंसर्ट की है यह है मेरी pen drive simply इसके अंदर paste कर दीजिए फाइल पूरी copy हो जाने के बाद आपको simple है इस system को कर देना होगा shutdown pen drive को system से बाहर निका लिए और इसके बाद virtual machine आपकी close हो जाएगी या नहीं होती है automatic तो close कर दीजिए ठीक है इस इसके बाद उस pen drive को host computer के अंदर वापस से आपको connect करना होगा और connect करने के बाद आपको यह जो WIM है दोस्तों इसको आपको कर लेना है copy और कहीं पे भी आप अपनी मांचा ही जाके पर इसे paste कर सकते हैं फिलाल जो मेरी directory है जहाँ पर मैंने इन चारों चीजों को पहले से copy क अगर रखा है वही मैं इसे paste कर देता हूं अभी install.wim का जो file size है दोस्तों यह तकरीबन 6.8 GB के आसपास है जो की MBR mode बादी windows installation के लिए तो perfect है लेकिन अगर आप EFI यानि की GPT partition के अंदर install करना चाहते हैं तो bootable pen drive जो है वो fat32 में format होती है और जो fat32 format है दोस्तों उसके अंद करना होगा पहले इस install.wim को compressed करना होगा install.esd format के लिए तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज करने वाले है power iso ठीक है जो हमने download किया था इसके बाद इसे run as administrator करके इसे आपको open करना है permission पूस्ता है यह इस पर click कर दीजिए तो हम यहाँ पर इसका under registered वर्धनी यूज करने वा करेंगे यहाँ पर दो option है ESD to Wim और Wim to ESD तो हमारी जो source file है वो Wim file है तो हम यहाँ पर Wim पर click करेंगे Wim to ESD पर इसके बाद select source के अंदर जाते हैं हम और यह जो हमारा source है install.wim को select करते हैं और destination हम सेम रहने देते हैं और simple convert button पर click कर देते हैं इसके बाद आपको अपने system को छोड़ देना होगा अपने हाल के उपर क्योंकि इसके अंदर time लगेगा थोड़ा सा यह आपके computer की पूरी energy consume कर लेता है आपके processor को पूरा निचोड़ लेगा यह process ठीक है तो यह जब भी process आप start करें तो कोई दूसरा काम ना करें sorry दोस्तों बीच में power cut हो गया था तो जि source location पर जहां पर हमने हमारी install.wim को copy गया था ठीक है अब आप यहां पर देख सकते हैं यह हमारी install.wim है और यह हमारी install.esd फाइल है और इसके अगर हम properties देखते हैं तो यह 4GB जे कम है यही हमको चाहिए था अब हमें क्या करना होगा इस install.esd को windows 10 की original iso के अंदर insert करना होगा ठीक है तो इसके लिए हमें एक utility का use करने वाले है और वो मैं आपको पहले बता ना भूल गया sorry तो इसके लिए हम वहाँ पर इस्तबाल करने वाले है any burn यह एक free utility tool है जिसकी मज़द से हम iso file को modify कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं 64 bit का version download कर रहा हूँ और बस इसे अपने system के इंदर install कर दीजिए ठीक है अब देखे इसके पाद आपके सामने कुछ इस तरह का environment आ जाता है तो यहाँ पर option आता है edit image file इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आपको आपकी Windows 10 जो कि आपने Microsoft से डाउनलोड की थी उसे select करना होगा तो हम यहाँ पर आते हैं हमारी इस Windows 10 image के उपर open पर click करते हैं अब देखे इसके बाद हमें install.esd को replace करना है तो हम जाएंगे यहाँ पर source के अंदर और इसके बाद हमें धूननी है install.esd file तो हम यहाँ पर आते हैं थोड़ा scroll down करके नीचे और यह रही install.esd file इस पे हमें क्या करना है क्लिक करना है और remove पे क्लिक कर देना है इसके बाद add पे जाएंगे हम और जो हमारी install.esd फाइल है जो भी हमने अभी convert की है उसको हम यहाँ पर add करवा देंगे that's it इसके बाद next पे क्लिक करना है और वापस से इस फाइल को save कर देना है तो यह हमारी modified windows 10 की custom ISO image तयार हो गई है जिसके अंदर काफ़ी सारे apps pre-installed है और इसके बाद आपको exit कर देना है बस अब इस ISO फाइल को आप refuse से अपने bootable pen drive के अंदर convert कीजिए और किसी भी system के अंदर इस ISO से windows 10 का installation कर दीजिए दोस्तों ऐसी useful वीडियो के लिए टेक्नो बाजिक को subscribe करना मत बूलिएगा और हाँ वीडियो अगर यह वाली पसंद आई है तो like ज़रूर कीजिएगा फिल्म लागातोगी अगले वीडियो में गुडबाई जहेंद